आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question हमारे पास if the equation x square plus p x plus q equal to zero and x square plus q x plus p equal to zero have a common root then one plus p plus q आपको फाइंड करना है। क्वेश्चन में बोला हुआ है दोनों quadratic इक्वेशन में एक common root है ना, तो हम अज्यूम कर लेते हैं कि आपके पास जो common root है वो अल्फा चल रहा है, ठीक है। तो अल्फा क्या करेगा, इन दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो एक बनेगा आपके पास alpha square plus p alpha plus q equal to zero और सेकंड को सेटिस्फाई करेगा तो alpha square plus q alpha plus p equal to zero, ठीक है, यही बनेगा आपके पास यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, देखें आप, इसमें क्रैमर रूल अप्लाई करते हैं। तो क्रैमर रूल क्या होता है, इसमें अल्फा स्क्वायर है ना, फिर डिनोमिनेटर में क्या लेते हैं, इसके कोफिशिएंट को हटा के बाकी का कोफिशिएंट, तो पी क्यू क्यू पी, फिर अल्फा लेते हैं और लास्ट में कांस्टेंट लेते हैं वन, है ना। क्यू के साथ क्या लेते हैं, तो क्यू के आप जो अल्फा, अल्फा के साथ क्या लेंगे, जो अल्फा के कोफिशिएंट है वो हटा देते हैं, तो आगे तो वन वन और पीछे क्यू पी, है ना। पर इसमें क्या ध्यान रखते हैं, जो सेकंड वाला होता है उसके आगे माइनस लगता है, और जब आपने वन लिया है तो ये कांस्टेंट हटा देते हैं, तो अल्फा स्क्वायर के कोफिशिएंट वन वन और अल्फा के कोफिशिएंट पी क्यू, ठीक है। इनको हम सोल्व करते हैं यहाँ पर, तो वन बाई वन सोल्व कर लेते हैं। देखें ये अल्फा स्क्वायर हो गया, यहाँ बनेगा p square minus q square, यहाँ पर ये अल्फा पी माइनस क्यू बनेगा, लेकिन माइनस चल रहा है तो क्यू माइनस पी हो गया ये, और ये वन यहाँ पर भी क्यू माइनस पी आ रहा है आपके पास, ठीक है। ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया और ये थर्ड हो गया, क्लियर। तो इसमें सबसे पहले इजीली आपके पास जो अल्फा की वैल्यू निकल रही है वो निकल रही है सेकंड एंड थर्ड से। सेकंड एंड थर्ड को अगर आप साथ में लेते हैं तो आपके पास अल्फा की वैल्यू क्या आ रही है, q minus p upon q minus p, मतलब वन आ रही है, ठीक है। सिमिलर अब हम क्या करते हैं यहाँ पर, ये जो आपके पास फर्स्ट और सेकंड है ना, ये तो इनको साथ में ले लो, या फिर आप फर्स्ट और थर्ड को साथ में ले लो, है ना। उससे पहले आप ये देखो, अभी आपने जब इसको सोल्व किया था तो ये p square minus q square बना था, ठीक है। तो देखें अब आप यहाँ पर हमने क्या किया, फर्स्ट एंड थर्ड को साथ में ले लिया। फर्स्ट और थर्ड साथ में लूंगा मैं तो एल एच एस में तो अल्फा स्क्वायर, ये आर एच एस में जाएगा ऊपर तो a plus b a minus b क्या बनेगा, p plus q p minus q बन जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं p plus q p minus q ही नोट कर देता हूँ, ये p plus q और p minus q। और डिनोमिनेटर में बात करें तो आपके पास q minus p है तो माइनस कॉमन ले लो तो p minus q हो जाएगा, ठीक है। अल्फा, अल्फा की वैल्यू क्या है, ये वन आई तो वन का स्क्वायर करोगे तो वन, p minus q से p minus q cancel, तो p plus q upon minus one रहा है ये आपके पास, ठीक है। ये माइनस वन इधर आएगा तो आपके पास minus one equal to p plus q. आपको वैल्यू क्या फाइंड करनी थी वो देखें आप, तो यही वैल्यू फाइंड करनी थी आपको, one plus p plus q, ये वन आर एच एस में जाएगा तो one plus p plus q ये आएगा आपके पास किसके इक्वल, जीरो के इक्वल, ठीक है। तो ऑप्शन देख लें आप, option number one is correct option.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।